हेलो दोस्तों, Alltrickinfo यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में जानेंगे कि वोटर आईडी कार्ड में अपना मोबाइल नंबर अपडेट किस तरह से करते हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें, उसके बाद आप भी वोटर आईडी कार्ड में बहुत ही आसानी से मोबाइल नंबर अपडेट करके वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड जरूर से कर पाएंगे। सबसे पहले हम चलेंगे कोई भी ब्राउज़र में, तो मैं ओपन करता हूँ क्रोम ब्राउज़र। ब्राउज़र में आ जाने के बाद अब आपको गूगल डॉट कॉम ओपन कर लेना है। गूगल डॉट कॉम में आने के बाद अब आपको यहाँ पर वोटर पोर्टल इस तरह से टाइप कर देना है और यहाँ पर एंटर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर election commission of India voter service portal, election commission of India, जिसका यू आर एल होता है voters dot E C I dot G O V dot in, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो वेबसाइट कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर ऊपर दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक लॉगिन का और एक साइन अप का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक अकाउंट बना लेना है। यदि पहले से अकाउंट है तो आप डायरेक्ट पुराने अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं, यदि नहीं है तो आपको साइन अप पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, कैप्चा कोड डालना है और कंटिन्यू करके एक पासवर्ड बना लेना है। ओ टी पी वेरीफाई करके आपका अकाउंट बन जाएगा। यदि आपका पहले से अकाउंट है तो आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है, जैसे कि मैंने किया हूँ, क्योंकि मैंने पहले ही यहाँ पर अकाउंट बना रखा हूँ। तो आपको यहाँ पर आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल देना है, पासवर्ड डाल देना है और यहाँ पर कैप्चा कोड डालना होगा। तो चलिए मैं कैप्चा कोड डाल देता हूँ। कैप्चा कोड डालने के बाद अब आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर डाल देना है। इस तरह से ओटीपी डालने के बाद अब आपको वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ पर सक्सेसफुली अब लॉगिन हो चुके हैं। आपको यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा, प्रोफाइल और पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा और लॉग आउट का भी ऑप्शन आ जाएगा। अब हमें अपने वोटर आईडी कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करना है। इसके लिए आप यहाँ पर जो येलो से फॉर्म दिख रहा है, फिल फॉर्म एट पर क्लिक करें, जिससे कि एक नया पेज ओपन हो जाए। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, तो आप अदर इलेक्टर पर टिक लगाएं। अब यहाँ पर एपिक नंबर मांगा जाता है, तो एपिक नंबर यहाँ पर टाइप कर देना है। यदि आपको एपिक नंबर पता नहीं है तो किस तरह से सर्च किया जाता है, इसके बारे में पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। तो अब यहाँ पर एपिक नंबर डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करें। जैसे ही एपिक नंबर डाल के सबमिट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर सारी डिटेल दिखाई देती है। यहाँ पर उनका नाम, पिता का नाम और बाकी बहुत सारी जानकारी दिखाई देती है। तो आप नीचे ओके पर क्लिक करें। अब आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, तो आप यहाँ पर सेकंड नंबर का option correction of entries in existing electoral roll पर टिक लगा दें और उसके बाद ओके पर क्लिक करें।
अब आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिखाई देते हैं जिनको हमें कंप्लीट करते चलते जाना है। तो अब हमें यहाँ पर एक प्रीव्यू और नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देते हैं, तो आपको दो बार नेक्स्ट नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करके नीचे आ जाना है। अब आपको यहाँ पर अपडेट करने के लिए कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर पर टिक लगा देना है, जिससे कि मोबाइल नंबर डालने के लिए एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब आपको जो भी मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हैं वह मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप कर दें। मोबाइल नंबर टाइप कर देने के बाद अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पेज में चले जाना है। अब आपको यहाँ पर प्लेस के आगे आप जिस प्लेस में रहते हैं, गांव, शहर, उसका नाम डाल देना है और फिर से कि नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर कुछ कैप्चा कोड दिखाई देंगे, तो आपको सबसे पहले कैप्चा कोड डाल देना है। जैसे ही आप कैप्चा कोड डाल देते हैं उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद अब जो नंबर आपने ऊपर दर्ज किए थे उस मोबाइल नंबर में आपके पास एक छः अंकों का ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी आने के बाद अब आपको यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर देना है। ओटीपी डालने के बाद अब आप प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करें। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर फॉर्म एट का एक प्रीव्यू दिखाई देगा। यदि यहाँ पर सब कुछ ठीक है तो आपको सबसे नीचे जाना है। यदि सब कुछ ठीक है तो यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करें। यदि आपको लगता है कि कुछ गलत हो चुका है तो आप कीप एडिटिंग पर भी क्लिक करके उसे फिर से एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट सबमिट पर क्लिक करें। अब यहाँ पर हमें एक और नोटिफिकेशन दिखाई देता है कि आप इसे सच में सबमिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस पर क्लिक करें, जिससे कि फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपको यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर भी दिखाई देगा, जिसे आप कॉपी कर सकते हैं और जो भी स्टेटस वगैरह है वह भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप नंबर को कॉपी जरूर कर। अब हमने सक्सेसफुली वोटर आईडी कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट कर लिए हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि क्या हम अ, मोबाइल नंबर अपडेट करने के बाद वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नहीं। वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड करने के लिए ई इपिक डाउनलोड पर क्लिक करें। अब यहाँ पर एंटर एपिक नंबर के आगे हम वोटर आईडी कार्ड का एपिक नंबर डाल देंगे। जैसे ही हम एपिक नंबर डाल देते हैं उसके बाद यहाँ पर अपनी स्टेट सेलेक्ट करते हैं या कस्टमर की स्टेट सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर एपिक नंबर के अनुसार सारी जानकारी आ जाती है, नाम, पिता का नाम, स्टेट और सारी जानकारी यहाँ पर दिखाई देती है। अब हमें वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड करना है तो आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। अब हमने जो मोबाइल नंबर फॉर्म एट के जरिए अपडेट करे थे उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा, जो ओटीपी हमें यहाँ पर डाल देना है और उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है।
अब हमें यहाँ पर दिखाया जाता है O T P verification done successfully. अब यहाँ पर एक बटन आ जाती है डाउनलोड ई एपिक, तो अब आपको डाउनलोड ई एपिक पर क्लिक कर देना है, जिससे कि एक फाइल डाउनलोड होना शुरू हो जाती है। जैसे ही फाइल डाउनलोड होती है और आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपका या फिर आपका जो भी कस्टमर का जो भी वोटर आईडी कार्ड है वह ओपन हो जाता है। आप इसे अच्छे से क्रॉप करके और प्रिंटर से प्रिंट निकाल के लेमिनेशन करके अपने कस्टमर को दे सकते हैं। यदि आपने खुद के लिए डाउनलोड किए हैं तो आप उसे अपने लिए रख सकते हैं। तो इस तरह से हम बहुत ही आसानी से वोटर आईडी कार्ड में अपना मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं और वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा।